नमस्कार। NIOS के सभी शिक्षार्थियों का आज के इस स्टूडियो में हो रहे कार्यक्रम में सबका स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के विषय में पढ़ेंगे। भारतीय दर्शन में सन्निहित सांख्य दर्शन के जो तत्व हैं, उन तत्वों को आज हम जानने का प्रयास करेंगे। इन तत्वों में सांख्य दर्शन का परिचय, जो कि भाग दो के रूप में आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। सांख्य दर्शन के क्या परिचय है, सांख्य दर्शन में कौन से तत्व हैं या कौन से पदार्थ हैं जो सांख्य दर्शन को बाकी अन्य दर्शनों से विशिष्ट बनाते हैं, मुख्य बनाते हैं और इसको सभी विद्वान स्वीकृत करते हैं। सांख्य दर्शन में प्रवृत्ति का क्या कारण है, अर्थात सांख्य दर्शन को हम क्यों पढ़ें, सांख्य दर्शन को हम क्यों जानें, इस सांख्य दर्शन की क्या विशिष्टता है जिसके कारण हम इस सांख्य दर्शन को जानने का प्रयास करते हैं। इसलिए विद्वानों ने कहा है सांख्य दर्शन प्रवृत्ति है कारणम। तो सांख्य दर्शन में प्रवृत्ति के कारण के लिए बताया गया है दुखत्रयाभिघातात जिज्ञासा तदपघात के हेतु दृष्टे सापार्था चेन्नैकांतात्यंततो अभावात्। यहाँ पर इस कारिका में दुख की चर्चा की गई है कि दुख क्या है, दुख कैसे होता है और दुख को कैसे समाप्त किया जा सकता है। इसके विषय में सांख्य दर्शन अपनी दृष्टि प्रदान करता है। इसका आत्यंतिक निवृत्ति अर्थात हमेशा के लिए ये दुख कैसे ख़त्म हो सकते हैं, समाप्त हो सकते हैं, इसके बारे में सांख्य दर्शन के आचार्यों ने अपनी दृष्टि इन विषयों पर दी है। उन्होंने बताया है कि यह जगति दुखत्रयम अस्ति। सांख्य दर्शनकार और सांख्य कारिका के रचयिता ईश्वर कृष्ण ने अपनी इस कारिका में जो ऊपर लिखी गई है उसमें बताया है कि इस जगत में, इस संसार में तीन प्रकार के दुख हैं, जिन दुखों को दूर करना बहुत ही जरूरी है। जिनमें से पहला दुख है आदि भौतिकम। आदि भौतिकम दुखम तावत मानुष पशु सरीसृप स्थावरादि निमित्तम।
ये जो आदि भौतिक दुख हैं ये मनुष्यों के लिए, पशुओं के लिए और छिपकली इत्यादि जैसे जो सरीसृप प्राणी हैं, जो स्थावर कूर्म इत्यादि जो प्राणी हैं, इन सभी के निमित्तक हैं जिन्हें कि आदि भौतिक दुख होते हैं, अर्थात शरीर से संबंधित ये दुख है। उसके बाद आदि दैविक दुख की चर्चा की गई है, जिसमें बताया है आदि दैविकम यक्ष राक्षस विनायक ग्रहावेश निबंधनम, अर्थात आदि दैविक दुख वो हैं जो यक्ष राक्षस के द्वारा, विनायक के द्वारा, विभिन्न प्रकार के ग्रहों के द्वारा होते हैं और इन दुखों को भी दूर सांख्य दर्शन को पढ़ करके, सांख्य दर्शन के सिद्धांतों को, तत्वों को जान करके किया जा सकता है, इसे ख़त्म किया जा सकता है। उसके बाद तीसरे दुख के रूप में बताया गया है आध्यात्मिकम। आध्यात्मिकम दुखम द्विविधम भवति। आध्यात्मिक दुख को दो प्रकार से बांटा गया है, जिसमें पहला है प्रथमस्तावत शारीरम, अत्र देहमधिकृत्य जायमानं दुखम वात पित्त श्लेष्मणा वैषम्य निमित्तकम। जो पहला आध्यात्मिक दुख है वो है शारीरकम, अर्थात शरीर में होने वाले ऐसे दुख। और ये दुख किस प्रकार से होते हैं? तो ये दुख वात, पित्त और कफ, इन तीनों की जब विषमता होती है, अर्थात इन तीनों का जब संतुलन गड़बड़ा जाता है, असंतुलन हो जाता है, तो इस प्रकार के दुख होते हैं, जिसे हम लोग सामान्य रूप से सामान्य जीवन में बीमार होना कहते हैं। जो बीमार होकर के हम चिकित्सालय में जाते हैं, जहाँ पर दवाई खाते हैं और अपने शरीर को ठीक करने के लिए विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ लेते हैं, तो वो दुख यहाँ पर बताया गया है जो देह में होने वाले दुख होते हैं, शरीर में होने वाले दुख होते हैं। और ये वही वात, पित्त और कफ, जब इन तीनों का संतुलन होता है तो हमारा शरीर सही रहता है, अच्छा रहता है। लेकिन जब इन तीनों का असंतुलन होता है तो हमारे शरीर में दुख होने लगते हैं, कष्ट होने लगते हैं, ज्वर होने लगता है, शरीर में पीड़ा होने लगती है, जिससे कि हमें दुख होता है। द्वितीय स्तावत मानसम, और दूसरे प्रकार के जो आध्यात्मिक दुख बताए हैं सांख्य शास्त्रकारों ने, वो मानसिक दुख बताए हैं, मानस संबंधी। और ये मानस संबंधी जो दुख है वो कौन से हैं? तो अत्र काम, क्रोध, लोभ, भय, ईर्ष्या, विषाद, विशेषादर्शन निबंधनम इत्यादिकम वर्तते।
दूसरे प्रकार के दुख में जो काम, कामना बहुत ज़्यादा और काम की प्रवृत्ति जब बढ़ जाती है, क्रोध होना, क्रोध पापस्य कारणम कहा भी गया है कि क्रोध होने के बाद में हम कोई न कोई पाप कर पाते, कर, करने लग जाते हैं। क्रोध होने के कारण से हम कुछ न कुछ किसी को नुकसान कर देते हैं और हमारा भी नुकसान हो जाता है। लोभ, ये भी एक मानसिक दुख है। लोभ होने से हमें बहुत प्रकार के कष्ट सहने पड़ते हैं। भय, भय भी आत्मा की शाश्वत अवस्था नहीं है, भय भी स्थिर अवस्था नहीं है आत्मा की। अगर भय शरीर में मानस में उत्पन्न हो रहा है तो इसका मतलब है कि हम किसी न प्रकार, किसी न प्रकार से किसी न किसी दुख में पड़े हुए हैं। इसी प्रकार से ईर्ष्या, किसी दूसरे से ईर्ष्या करना, दूसरे की अच्छाइयों को देख करके स्वयं को अच्छा फील, अच्छा, अच्छी वेदना नहीं होना, अच्छा अनुभव नहीं होना, उसी प्रकार से विषाद, विषाद का होना, ये सभी दूसरे प्रकार के मानसिक दुख हैं और इन दुखों की चर्चा यहाँ पर सांख्य शास्त्रकारों ने किया है। और फिर उन्होंने बताया है कि इन तीनों दुखों से क्या हो सकता है। वो बता रहे हैं कि त्रयाणाम दुखानाम आत्यंतिक निवृत्ति ही समूलोच्छेदः सांख्य दर्शन ज्ञानेन एव संभविष्यति। अब सांख्य दर्शन के ज्ञान से, अर्थात सांख्य दर्शन को पढ़ करके, सांख्य दर्शन के तत्वों को व्यावहारिक रूप से जान करके हम इन तीनों प्रकार के दुखों का समूल नाश कर सकते हैं और इन तीनों प्रकार के दुखों से आत्यंतिक हम निवृत्ति पा सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। और इसके लिए हमें सांख्य दर्शन को पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि सांख्य दर्शन में इन तीनों प्रकार के दुखों को दूर करने के लिए जो सामग्री दी गई है, जो बताई गई है, जो चीज़ें, उन चीज़ों को पढ़ करके हम विभिन्न प्रकार से इन सभी दुखों से मुक्ति पा सकते हैं। अतः सांख्य दर्शन प्रवृत्ति है आवश्यकम। इसलिए पूर्व में जो कहा गया कि सांख्य दर्शन प्रवृत्ति कारणम किम, तर्हि अत्र उच्यते अतः सांख्य दर्शन प्रवृत्ति आवश्यकम अस्ति। सांख्य दर्शने प्रवृत्तिः भवति चेत् त्रयाणां दुःखानाम् आत्यन्तिक निवृत्तिः भविष्यति। त्रयाणां दुःखानाम् आत्यन्तिक निवृत्ति अनन्तरं जनाः मुक्तिं प्राप्तुं शक्नुवन्ति। इस प्रकार से सांख्य दर्शन की जो प्रवृत्ति है वो सिद्ध होती है कि सांख्य दर्शन में प्रवृत्ति हो, सांख्य दर्शन को हम पढ़ें तो उससे हमें इन प्र-, इन तीन प्रकार के दुखों से आ, मुक्ति मिल जाएगी।
अब इसके अलावे सांख्य दर्शन का जो मुख्य विषय है वो है पंचविंशति तत्वानि। 25 प्रकार के तत्वों की चर्चा सांख्य दर्शन में किया गया है। अन्य दर्शनों में भी अलग-अलग तत्वों की चर्चा की गई है, लेकिन यहाँ पर 25 प्रकार के तत्वों की बात की गई है। और इन 25 प्रकार के तत्वों को सांख्य कारिका में ईश्वर कृष्ण ने बहुत ही अच्छे तरीके से इस कारिका के माध्यम से बताया है कि प्रकृतेर महास्ततो अहंकारस तस्मात् गणश्च षोडशकः तस्मादपि षोडशकात् पंचभ्यः पंचभूतान्। किस प्रकार से पंचविंशति 25 तत्वों का आ, किस प्रकार से हमारे समक्ष आते हैं, इन चीज़ों की बात यहाँ पर बताई गई है कि किस प्रकार से प्रकृति से महान तत्व आते हैं, महान तत्व से अहंकार किस प्रकार से आते हैं, अहंकार से 16 प्रकार के जो ये गण हैं, पंच ज्ञानेंद्रिय, पंच कर्मेंद्रिय और पंच तन्मात्राएं, ये सभी किस प्रकार से आते हैं और ये पांच भूत, इन सभी की चर्चा यहाँ पर की गई है। और सांख्य दर्शन के जो पुस्तकों में, ग्रंथों में यह सबसे प्रमुख विषय है कि 25 तत्वों को जाना जाए। इन 25 तत्वों को इस प्रकार से बताया है यहाँ पर कि पहला तत्व है प्रकृति ही। प्रकृति ही जो कि प्रधान रूप में, अगर हम सही प्रकार से देखें तो दो ही प्रकार के तत्व हैं, एक प्रकृति और दूसरा पुरुष। तो उसमें से प्रकृति एक तत्व जो कि प्रधान है, और प्रकृति से महत, महत का तात्पर्य यहाँ पर बुद्धि से है। महत की उत्पत्ति होती है, फिर महत तत्व से अहंकार उत्पन्न होते हैं, जो अहंकार में सत्व, रज और तम, इन तीनों गुणों का समावेश होता है। इन तीनों गुणों को मिला करके जो है अहंकार किस प्रकार से सत्व गुण प्रधान होता है, किस प्रकार से तमोगुण प्रधान होता है, सत्व गुण प्रधान होता है तो उसकी स्थिति कैसी होती है, और जब तमोगुण प्रधान होता है तो उसकी स्थिति कैसी होती है, ये आगे इस ग्रंथ में बताया गया है। फिर है मन, मन एव कारण बंधन मोक्षयोः। मन ही जो एक बहुत बड़े शक्ति के रूप में सन्निहित है, और उस ये ज्ञानेंद्रिय के रूप में और कर्मेंद्रिय दोनों अर्थात उभयेंद्रिय के रूप में इसको जाना जाता है। फिर है चक्षु, आंख, चक्षु के बाद फिर कर्ण, नासिका, नाक, जिह्वा, ये सभी जो हैं <clears throat> चक्षु, कर्ण, नासिका, जिह्वा, त्वक, ये पंच ज्ञानेंद्रिय हैं। और उसके बाद वाक अर्थात वाणी, पाणि ही हाथ, पादः पैर, पायुः उपस्थः, ये सभी पांच कर्मेंद्रिय के रूप में हैं। शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये सभी पंच पंच इंद्रिय के रूप में, ये सभी भी रूप में है। फिर उसके बाद आकाश, वायु, अग्नि और जल, पृथ्वी और अंतिम है पुरुष। अर्थात इस प्रकार से 25 तत्वों की चर्चा सांख्य दर्शन में की गई है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर देखते हैं कि सबसे शुरू में प्रकृति है और अंत में पुरुष है। प्रकृति और पुरुष दो ही है। जब प्रकृति और पुरुष के मेल होते हैं तो उससे महत्त्व, फिर अहंकार और मन, इस प्रकार से बाकी अन्य तत्वों की उत्पत्ति होती है। अब आज हम देखते हैं कि पंचविंशति तत्वानाम किस प्रकार से चतुर्धा विभाग कथम कर्तुम शक्यते। इन 25 तत्वों को चार प्रकार से हम कैसे बांट सकते हैं, ये चीजें इसमें बताया गया है। इसमें इस एक कारिका जो सांख्य कारिका में बताई गई है ईश्वर कृष्ण के द्वारा, मूल प्रकृति रविकृतिर महदाद्याः प्रकृति विकृतयः सप्त षोडशकस्तु विकारो न प्रकृतिर न विकृति पुरुषः। अर्थात इसमें पांच प्रकार के तत्वों की, पांच पच्चीस तत्वों की किस प्रकार से चार रूप में बांट सकते हैं, ये चीजें यहाँ पर बताई गई है। इसमें सबसे पहला प्रकार है वो है प्रकृति, जिसमें एक प्रकृति अकेली होती है और वो मूल प्रकृति होती है और प्रकृति का स्वरूप प्रधान होता है और वो अव्यक्त होता है, व्यक्त नहीं होता है। प्रकृति के बाद जो दूसरे प्रकार के तत्व हैं वो है विकृति। विकृति अर्थात प्रकृति से जिसका निर्माण हुआ है, प्रकृति से जिसकी उत्पत्ति हुई, प्रकृति ये कौन कौन से हैं तो बता रहे हैं पंच ज्ञानेन्द्रियाणि, पंच कर्मेंद्रियाणि, मनः, पंच महाभूतानि। पांच ज्ञानेन्द्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, मन और पंच महाभूत। इन सभी की उत्पत्ति जो है प्रकृति से हुई है, इसलिए ये प्रकृति की विकृति है। अर्थात प्रकृति से जो परिवर्तन होकर के एक स्वरूप, नए स्वरूप में आया है, इसलिए उसको विकृति कहते हैं, प्रकृति की विकृति। और इस विकृति के तहत सोलह इन पदार्थों को रखा गया है। अब कुछ तत्व हैं जो प्रकृति विकृति हैं। प्रकृति विकृति कौन है? तो महत्त्व, अहंकार और पंचतन मात्राएं, ये प्रकृति की विकृति है। महत्त्व से तात्पर्य है बुद्धि और अहंकार और पांच तन मात्राएं, ये सभी प्रकृति की विकृतियां हैं।
और जो चौथा प्रकार है, न प्रकृति ही न विकृति ही सह पुरुष। जो चौथा पुरुष है वो न तो प्रकृति रूप में है और न ही प्रकृति के विकृति के रूप में। और वो पुरुष वो ना तो कहीं उत्पन्न हुआ है, ना उसकी मृत्यु होती है, ना वो खत्म होता है, ना उसका निर्माण हुआ है। इसलिए पुरुष को न प्रकृति कहा जाता है और ना ही विकृति कहा जाता है। तो इस प्रकार से इसमें हमने देखा कि प्रकृति एक है, जो मूल प्रकृति है उसे प्रधान के रूप में, अव्यक्त के रूप में जाना जाता है, और प्रकृति से विकृति, अर्थात प्रकृति से जो निष्पन्न हुआ है या किसी से जो निष्पन्न हुआ उसको विकृति कहें, कहेंगे हम। और यहाँ पर वो किससे निष्पत्ति हुई उसकी, तो वो प्रकृति से हुई। और वो कौन-कौन है? पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, पांच महाभूत और मन। और प्रकृति विकृति, जो प्रकृति भी है और विकृति भी, अर्थात वो किसी को उत्पन्न भी करता है और स्वयं भी उत्पन्न हुआ है, उसको प्रकृति विकृति कहते हैं। तो महातत्व उत्पन्न हुआ है, अहंकार भी उत्पन्न हुआ है और पंच तन्मात्राएं भी उत्पन्न हुई हैं। ये कहाँ से उत्पन्न हुई हैं? तो प्रकृति से, क्योंकि ये कारिका में पहले ऊपर लिखा हुआ है प्रकृतिर विकृतिर महदाद्यः, और इससे पहले जो हमने कारिका पढ़ी उसमें भी लिखा हुआ था प्रकृतिर महान, प्रकृति से महत्तत्व की उत्पत्ति होती है। तो महत्तत्व, अहंकार और पांच तन्मात्राएं, ये क्या है? प्रकृति की विकृति भी है और इन से और भी तत्वों का निर्माण हुआ है और भी तत्व उत्पन्न हुए हैं, इसलिए ये प्रकृति के रूप में भी है। और जो पुरुष है वो ना तो प्रकृति है और ना ही किसी की विकृति के रूप में है। अब सांख्य दर्शन का एक सबसे महत्वपूर्ण जो विषय है वो है प्रकृति। प्रकृति के आधार पर ही इसको विशिष्टता प्राप्त है। प्रकृति और पुरुष, इन दो के आधार पर ही इसको विशिष्टता प्राप्त है। तो इसमें प्रकृति क्या है, इसके बारे में आज हम देखते हैं। तो प्रकृति के बारे में बताया जाता है कि प्रकृति ही प्रधान तत्व वर्तते, जगतः मूल कारणम प्रकृतिरेव। प्रकृति प्रधान तत्व के रूप में, जो 25 तत्व हैं, इन 25 तत्वों में प्रकृति एक प्रधान तत्व के रूप में है और जगतः मूल कारणम प्रकृतिरेव, इस संपूर्ण जगत का जो मूल कारण है वो प्रकृति ही है। अगर प्रकृति ना हो तो इस जगत की उत्पत्ति संभव नहीं है, ऐसा सांख्य का मत है। और वो प्रकृति के बारे में बताया जा रहा है कि सा प्रकृति ही सत्व रज तम इति त्रिगुणात्मिका। ये प्रकृति जो है वो सत्व, रज और तम, सत्वगुण, रजगुण और तमोगुण, इन तीनों गुणों से निर्मित है, या ये तीनों गुण उसमें समाहित है। इन तीनों गुणों की समान मात्रा उसमें सन्निहित है, इसलिए इसे त्रिगुणात्मिका कहा गया है। सत्वम सुखात्मकम, रजो दुखात्मकम, तमश्च मोहात्मकम। अब ये जो तीन गुण हैं, ये तीन गुण किस प्रकार के हैं? तो यहाँ बताया जाता है कि सत्व सुखात्मकम जो सत्व गुण होते हैं वो सुख प्रदान करने वाले हैं, और रजोगुण जो है वो दुख प्रदान करने वाले होते हैं, और तमोगुण मोहात्मक होते हैं, मन को भ्रमात्मक करते हैं, मन को इधर उधर विचलित करते हैं। तो इसलिए सत्व सुखात्मक गुण है, रज दुखात्मक गुण है और तम मोहात्मक गुण है। लेकिन इन तीनों का संतुलन रूप में प्रकृति में सन्निहित होते हैं ये तीनों गुण, और इन तीनों गुणों का होना ही प्रकृति होगा, होता है। एतेषां सत्व रज तमो गुणानां साम्यावस्था रूपा ही प्रकृति। ये प्रकृति जो है वो इन तीनों गुणों की साम्यावस्था है, अर्थात ये तीनों समान रूप से प्रकृति में सन्निहित होते हैं। और ये प्रकृति हम सामान्य रूप से हर एक व्यक्ति में भी देखते हैं कि ये तीनों प्रकार के गुण होते हैं। जब जिन गुणों की अधिकता होती है वह व्यक्ति उसी प्रकार के स्वभाव के हो जाते हैं। सत्वगुण ज़्यादा होते हैं तो सत्वगुण के स्वभाव के हो जाते हैं, रजोगुण ज़्यादा होते हैं तो रजोगुण के प्रभाव के हो जाते हैं, तमोगुण ज़्यादा होते हैं तो तमोगुण के प्रभाव के होते हैं। ये केवल व्यक्ति के स्वभाव नहीं है, स्वभाव ही नहीं है, बल्कि हमारे खाने में, पीने में, इन सभी चीज़ों में भी ये सत्व, रज और तम, क्योंकि ये केवल मनुष्य की या किसी प्राणी की बात नहीं करता, ये पेड़ पौधे सब चीज़ों की बात करते हैं। हर चीज़ में सत्वगुण, रजगुण और तमोगुण होते हैं। तो इन तीनों गुणों का जो साम्यावस्था है उसको प्रकृति बताया गया है। अब जो दूसरे जो प्रकार से बांटे गए हैं वो है प्रकृति विकृतया। प्रकृति विकृतया क्या है? तो इसमें बताया है कि ये च पदार्थाः कस्यचित् तत्त्वस्य कारणम अर्थात प्रकृतिः समञ्च कस्यचित् तत्त्वस्य कार्यम अर्थात विकृतिः वर्तते ते प्रकृति विकृतयः उच्यन्ते। ये मैंने पहले भी बताया कि जो पदार्थ किसी तत्व के कारण भी होते हैं और कार्य भी होते हैं उसे प्रकृति विकृति कहते हैं। अगर वो किसी के आ, कारण होते हैं तो वो प्रकृति हो जाते हैं, और जैसे ही कार्य होते हैं विकृति हो जाते हैं। तो इसलिए प्रकृति विकृति जो है वो उसके बारे में यही बताया है कि किसी भी तत्व के कार्य को और उसके कारण जब दोनों होते हैं तो वो प्रकृति विकृति कहलाते हैं। महत, अहंकार, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंधादि पंचतन्मात्रा प्रकृति विकृतयश्च। ये जो महत है, अहंकार है, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध इत्यादि जो पांच तन्मात्राएं हैं, ये सभी प्रकृति विकृति है। ये क्यों है? क्योंकि प्रकृति से ये उत्पन्न होते हैं तो किसी न किसी से ये उत्पन्न हुए, इसलिए ये विकृति हुए। तो प्रकृति की विकृति हुए और इसके द्वारा भी किसी न किसी की उत्पत्ति होती है। तो किसी न किसी की जब उत्पत्ति होती है तो उस रूप में ये प्रकृति हो गई। अर्थात ये किसी के कारण और किसी के कार्य दोनों हैं। महदिति अंतःकरण स्वरूपा बुद्धि, और महत को बताया गया है कि वो अंतःकरण स्वरूपा बुद्धि है और वो बुद्धि अंतःकरण के रूप में उसे जाना जाता है। और अहंकारस्य अंतःकरण स्वरूप मनः सत्व रज तमादि अहंकारस्य भेदाः एव। अहंकार अंतःकरण स्वरूप मन है जो सत्व, रज और तम इन तीनों के रूप में अहंकार के भेद जाने जाते हैं। धन्यवाद। आज की कक्षा में आप लोगों को धन्यवाद है ध्यान से सुनने के लिए। नमस्कार।